नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही अलग तरह की सब्जी। आपने सब्जी तो बहुत तरह की खाई होंगी, पत्तेदार सब्जियां भी खाई होंगी, लेकिन एक बार ये सब्जी बना ली तो आप पनीर भी खाना भूल जाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। इसको बनाने के लिए हमने ये बेल लगी हुई है किचन गार्डन में, इसके फ्रेश पत्ते तोड़ते हैं हम। ये देखिए, इसको मतीरी की बेल बोलते हैं। watermelon का नाम सुना होगा आपने, तरबूज की बेल के पत्ते। तो अभी इनको हमने 5-6 बार साफ पानी से धो लिया और इसको कट कर लेते हैं। बारीक कट करना है आपको। और अभी आधा कटोरी चावल लिए हमने, इनको ग्राइंड कर लेंगे और इसके अंदर डाल देंगे। अभी ये आधी कटोरी से ज़्यादा है बेसन डाल दिया, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये थोड़ा सा नारियल ग्राइंड करके डाला है, इससे इसका टेस्ट और भी अच्छा आएगा। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और स्वादानुसार नमक डाल दिया। अभी सभी मसाले हम मिक्स करेंगे जो हमने tarbooj ke patte कट किए हैं। मतीरी बोलते हैं, तरबूज की तरह ही होती है मतीरी, जो हमारे यहाँ होती है। जिसके यहाँ नहीं होती वो तरबूज की बेल के पत्ते तोड़कर ये सब्जी बना सकता है। तो आलू बड़ी जिसने खाई है, कोथिम्बीर बड़ी खाई है, धनिया बड़ी, उसी की तरह हमने इसको बनाने की कोशिश की है। और अभी हमने स्टीमर में इसको स्टीम करने के लिए 20-25 मिनट के लिए रख दिया, 1.5 गिलास पानी डालकर। और ये 15 मिनट बाद रेडी है बिल्कुल। अभी हम मसाले तैयार करेंगे। 2 चम्मच साबुत धनिया लिया है हमने, थोड़ी से 5-7 काजू लिए हैं, 1 चम्मच सौंफ लिए है, 2 तेज़ पत्ते लिए हैं, इनको टुकड़े करके डालेंगे। ये एक बड़ी इलायची ली है। तो हम इसके अंदर मसालों को पीस कर डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और हमारी सब्जी बहुत ही बढ़िया बनेगी।
जब आप खाएंगे तो बार बार आप पनीर लाना मार्केट से भूल जाएंगे, इसको ही बनाकर खाएंगे। अभी हमने ग्राइंड कर लिया और थोड़ा सा पानी डालकर इसको दोबारा से ग्राइंड कर लिया, पेस्ट तैयार किया है। अभी ये जो पकी हुई हमारी matiri ki vadi बोल सकते हैं आप इसको, मतीरी के पत्तों की वड़ी। तो ये स्टीम करने के बाद इतनी टेस्टी लगी खाने में, तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं स्नैक्स के तौर पर। बहुत ही स्वादिष्ट है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई करना। इसको पीस में कट कर लेंगे हम। ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई, आप थोड़ा सा बेसन और डाल लें इसके अंदर ताकि ये अच्छे से पीस में कट सके। तो कुछ पीस हमारे थोड़े से बीच में से टूट गए, बाकी तो सही बने हैं। मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें। और सभी पीसेस हमने कट करके रेडी कर लिए हैं। ये देखिए, देखिए कितनी प्यारे तरह अंदर से पका है, बिल्कुल अच्छे से। अभी 3-4 चम्मच हमने रिफाइंड ऑयल लिया है, 1 चम्मच जीरा डाल दिया, 2 ये प्याज बारीक काट कर डालेंगे और अच्छे से इनको फ्राई करेंगे, भून लेंगे अच्छे से। और अभी ये 2 हरी मिर्च लिए हमने, ये डालेंगे। आप इसके साथ और भी कुछ डालना चाहें तो डाल सकते हैं, जैसे टमाटर डालना है तो हमने इसके अंदर नहीं डाला है, ये ऐसे ही स्वाद बनेगी। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल दिया। नमक मिर्च आप अपने हिसाब से रखें, कम ज़्यादा। किसी को तेज़ मिर्च पसंद होती है, किसी को नहीं। और मसाले को अच्छे से फ्राई कर लें आप। और अभी जो हमने पेस्ट बनाया था वो डाल देते हैं, थोड़ा सा पानी और डाल के उसमें। और ये देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी हमारी बनी है। और इसको थोड़ा सा बचा हुआ है मसाला, तो इसके अंदर पानी डाल के और डाल देते हैं इसके अंदर। और इसको हम अच्छे से पकाएंगे जब तक ये अपनी खुशबू पूरी तरह से नहीं छोड़ देता तब तक हम पकाते रहेंगे इसको।
तो ढककर इसको पकाएं। ये लीजिए, बिल्कुल अच्छे से पक गई है ये हमारी ग्रेवी। देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, पूरे घर में फैल गई है। तो अभी हम पीस कट किए हैं जो हमने मतीरी के पत्तों की वड़ी जो हमने बनाई थी वो सारी की सारी इसके अंदर डाल देंगे। और यकीन मानिए दोस्तों, आप पनीर के मुकाबले की ये हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है और हमें कहीं नहीं जाना पड़ा। किचन गार्डन से पत्ते तोड़े हैं हमने मतीरी के और बना दी है ये सब्ज़ी। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना और कमेंट करके बताना कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और इसको ढककर थोड़ा सा हमने पका लिया है और 2 चम्मच इसके अंदर लास्ट में मलाई डाल देंगे और थोड़ा सा इसको चला देंगे तो इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। पनीर डालने की ज़रूरत नहीं है, पनीर की जगह आप मलाई डाल दें सब्जी में और इसका टेस्ट आप बहुत ही बढ़िया लगेगा आपको। और थोड़ा सा इसको चला देते हैं अभी और थोड़ा सा हम इसके अंदर मिल्क है वो भी डालेंगे, दूध आधा कप से भी कम है। और इसको थोड़ा सा चला देंगे और बिल्कुल रेडी है बनकर हमारी सब्जी। देखिए तरबूज के पत्तों से भी हमने कितनी बढ़िया सब्जी बना के तैयार कर दी। तो बनाइए और खाइए और सबको खिलाइए। अभी हम इसको सर्व कर देते हैं। ये लीजिए, हमने सर्व कर दी इसको। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और इतनी टेस्टी थी दोस्तों कि क्या बताऊं, आप बनाकर खाएंगे तभी पता चलेगा इसका स्वाद। और यकीन मानिए बहुत टेस्टी है, तो एक बार ज़रूर बनाइए। Thanks for watching.